Hello children, आपका पुनः स्वागत है क्रिएशन विद Children में। तो बच्चों आज हम करेंगे Water O' Water, जो कि चैप्टर थर्ड है आपके लुकिंग अराउंड क्लास थर्ड का। इसमें वाटर एक पोयम दी है और उसी से हम रिलेटेड सारे क्या करेंगे, उसी पे बेस है सारे Question Answer, और हम पढ़ेंगे वाटर कहाँ से मिलता है, वाटर के क्या क्या फॉर्म हैं। ठीक है, तो वाटर तो आप सब जानते हो, जानते हो वाटर मैंने क्या होता है, W A T E R, water mean पानी। ठीक है, तो हम पढ़ते हैं पोयम में, आपको पोयम पढ़ूँगी और साथ ही उसका मैं मीनिंग भी आपको बताती जाऊँगी। I will wash my face with water, said Munna to his nani. मैं मुंह धोता हूँ, फेस मैंने क्या हुआ, चेहरा होता है ना, चेहरा, वॉश में धोना, तो पानी से, मैं पानी से अपना चेहरा या मुंह धोता हूँ, मुन्ना कहता है अपनी नानी से। नानी से मुन्ना कहता है कि मैं पानी से अपना चेहरा धोता हूँ। We all quench our thirst with water. Quench, देखो बच्चों यहाँ एक वर्ड आ रहा है quench, Q U E N C H, इसे आप नोट करिए। इसका मीनिंग होता है प्यास बुझाना, जैसे पानी पीकर अगर आप, आप कहोगे नहीं हमें प्यास लगी है चलो कोल्ड ड्रिंक पी ले या, उम, लस्सी पी ले, तो ये पानी से प्यास बुझाना, पानी से प्यास बुझाना या पानी पीकर प्यास बुझाना। ठीक है, आप कोई और ठंडा कहते कोल्ड ड्रिंक या कोई भी तरल पदार्थ यहाँ पे कहेंगे तो क्विंच मतलब होगा सिर्फ पानी, वाटर। ठीक है, वाटर से पानी पीकर प्यास बुझाने को क्या बोलते हैं, quench. We all quench our thirst with water, हम सब पानी पीकर अपनी प्यास बुझाते हैं। We are all alive because of water. Alive जिंदा है, हम सब पानी के कारण ही जिंदा हैं। Water has been with us for ages. Ages माने कई सालों से, पानी हमारे साथ कई सालों से है। Its story can fill so many pages. अगर हम इस पे स्टोरी लिखेंगे तो उस पे कई सारे पेजेस भर सकते हैं। ठीक है, तो पानी हमारे साथ कई सालों से है और पानी की स्टोरी यानी कि पानी की कहानी पर कई सारे पेजेस भर सकते हैं।
Somewhere it is dew. Dew क्या होता है बच्चों? ड्यू, डी ई डब्ल्यू। देखो मैं पिक्चर में भी शो करूँगी इसे। ड्यू माने होता है ओस, ठीक है। तो समवेयर इट इज़ ड्यू, कहीं ये ओस है। समवेयर इट इज़ स्नो, और कहीं क्या है ये स्नो माने बर्फ़ है। Steam is also water as you know. Steam माने क्या होता है? भाप। तो भाप भी क्या है? पानी है। तुम तो जानते हो, वो आपसे कह रहा है आप तुम जानते हो पानी भी क्या है, भाप भी क्या है? पानी है। Water has form so many, तो पानी के कई रूप हैं। देखो तीन रूप तो आपको मिल गए यहाँ पे। देखो अगर आप स्नो लोगे तो स्नो किस रूप में होता है? स्नो सॉलिड रूप में होता है, ठीक है। ऐसे ही वाटर जो पानी बह रहा है ये लिक्विड रूप में है। और जो आपका वेपर है, जैसे हम कह रहे हैं स्टीम, स्टीम क्या है? वाटर वेपर है ना, भाप है, तो ये किस फॉर्म में है? ये गैस के फॉर्म में। तो यहाँ पे आपको वाटर की तीन फॉर्म्स मिल जाती है। देखो फॉर्म्स फर्स्ट मैं लिखूंगी सॉलिड। सॉलिड माने क्या होता है? ठोस। सेकंड है लिक्विड। लिक्विड माने होता है तरल पदार्थ, ठीक है। थर्ड है गैसेस। तो ये किसकी फॉर्म्स हैं? ये तीनों फॉर्म्स जो हैं ये वाटर की हैं। Water, what are this? These are, यहाँ पे लिखा फॉर्म्स ऑफ वाटर। तो ये फॉर्म्स है, वाटर की तीन फॉर्म होती है, सॉलिड, लिक्विड, गैस। और तीनों फॉर्म आपको उन्होंने बताई है कि स्नो सॉलिड फॉर्म में है, आइस देखा, और लिक्विड फॉर्म में क्या है, जब वो बह रहा है तो लिक्विड फॉर्म में है, और गैस यानी कि जब वो स्टीम बन के ऊपर जा रहा है तो आप अपने चाय बनाते हैं, कैटल देखिए तो उसमें भाप उठता है, ठीक है। तो ये किस फॉर्म में? गैस फॉर्म में। द रिवर फ्लोज, अच्छा यहाँ पे water has form so many, water के कई रूप हैं। That is what says my नानी, ये मेरी नानी कहती है। The river flow, the waterfall sing. अब यहाँ भी मैं पिक्चर शो कर रही हूँ। रिवर मैंने क्या होता है? रिवर मैंने नदी, फ्लो नदी बहती है। देखो नदी कहीं रुकती है? नहीं रुकती है, नदी बहते रहती है। अगर आपके आसपास कहीं नदी है, आप देखिए, आप मुझे कमेंट में भी लिखिए कि नदी क्या होती है, बहती ही रहती है।
The waterfall sing waterfall झरना। अगर आप कहीं घूमने गए हो झरने में, ऐसी जगह में वाटरफॉल में, या आपने कहीं वाटरफॉल देखा या आपके आसपास कहीं है, जैसे कैम्पटी वाटरफॉल है मसूरी में तो वो वाटरफॉल क्या करता है? कहता है सिंग, उसमें आवाज़ आती है गाने की, ऊपर से जब पानी गिरता है तो गाने की आवाज़ आती है। And water swells in lake and springs. देखो लेक लेक माने क्या होता है? लेक माने रुका हुआ पानी, जैसे पानी रुक जाता है ना झील, जैसे नैनीताल झील है, तो ये झील का पानी क्या होता है? रुका होता है, ठीक है। वो कह रहा पानी मतलब ये भी यहाँ पे भी वाटर होता है, लेक में भी होता है। एंड स्प्रिंग, स्प्रिंग माने स्प्रिंग्स जो है ये जो पानी ज़मीन के अंदर से निकलता है। देखो पिक्चर में शो किया है, आप यहाँ पे स्प्रिंग सीजन मत समझो ना, पानी के अंदर से जो ज़मीन के अंदर से जो पानी निकलता है, जैसे हमारे उत्तराखंड में बहुत सारे क्या हैं ये नेचुरल सोर्सेस हैं, स्प्रिंग्स हैं। जैसे अगर आप यमुनोत्री की तरफ जाएंगे तो वहाँ पे तप्त कुंड है, जिसका टेम्परेचर, सूर्य कुंड है, जिसका टेम्परेचर 195 डिग्री फ़ारेनहाइट है। वहाँ पे अगर आप कहते हैं किसी बर्तन में या किसी पोटली में से बंद करके ना चावल या आलू ऐसे डालेंगे तो पक के ऊपर आ जाते हैं, ठीक है। तो ऐसे कुंड होते हैं, उसे हम तप्त कुंड बोलते हैं या सूर्य कुंड, ये नाम है इनके, बट हम इस स्प्रिंग माने ऐसा जहाँ से ज़मीन से अंदर से जो पानी निकलता है, जरूरी नहीं है गर्म हो, ठंडा भी हो सकता है, तो उसे स्प्रिंग बोलते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब समझ आएंगे ना। And water swells in lakes and spring. Water जो है कहाँ पे है? लेक्स माने झील में भी है और स्प्रिंग भी, वो भी उसमें भी वाटर है। Life on earth it has brought. जीवन, पृथ्वी में जो जीवन है, लाइफ माने जीवन, कौन लाता है? पानी लाता है। Water fills and life they got. वो कह रहा पानी जो है यह हमारे क्या लाता है, हम ये जीवन लाता है, किसमें? अर्थ में, पृथ्वी में। और ये हमारे जीवन को किससे भर देता है? हमारी लाइफ को फील्ड मैंने भर देता है। But when the water breaks in flood, flood मैंने क्या होता है? देखो फ्लड मैंने होता है ये फ्लड, इसका मतलब होता है बाढ़ आना, ठीक है, बाढ़ आना। क्या आना? जब बहुत ज़्यादा बारिश हो जाएगी, आएगी, बहुत बारिश हो हो जाएगी जब, और उस बारिश में क्या होगा? पानी बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो इकट्ठा होते होते ड्रेनेज सिस्टम नहीं होगा, निकासी का सिस्टम नहीं है तो पानी कहाँ से आएगा? पहाड़ों से बहते बहते शहरों में, और शहर में अगर ड्रेनेज सिस्टम नहीं है तो वहाँ पे क्या आती है? बाढ़ आ जाती है। पिक्चर में शो किया है आपको, यानी कि पानी इकट्ठा हो जाता है तो उससे क्या बोलते हैं? बाढ़ आना बोलते हैं, ठीक है। But when the water breaks in flood, लेकिन जब बहुत पानी हो जाता है तो क्या हो जाता है? फिर उससे बाढ़ आ जाती है। Great misfortunate it always work. तो उस समय क्या होती है? कोई मिस हैपनिंग हो जाती है, यानी कि वो हमारे लिए क्या होता है? हार्मफुल होता है, नुकसानदायक होता है, तो उससे बहुत ग्रेट, बहुत मिस हैपनिंग हो जाती है। हमेशा ही ऐसा होता है कि बाढ़ आता है तो उससे कुछ ना कुछ नुकसान नुकसान होता है। तो ये पोएम लिखी है श्री प्रसाद ने, ठीक है, और इसको आप आ, इसको क्या करेंगे? गाएंगे और साथ ही इसको समझेंगे। बस इस पोएम में ही सारा कुछ है आपका चैप्टर। अब हम करेंगे Question Answer. फर्स्ट है, देखो मैं आंसर भी आपको लिखाते जाऊंगी। फर्स्ट है, do you know any poem और सॉन्ग ऑन वाटर? कोई आपने पोएम सुनी है वाटर में? अगर सुनी है तो recite it in the class, आप क्लास में इसे सुनाएंगे। कोई पोएम आती है, देखो बच्चों को जब छोटे क्लास में तब भी उनको आता था मछली जल की रानी है, या पानी के ऊपर कोई पोएम आती, सॉन्ग आता हो, कोई आपको फिल्मी सॉन्ग आता हो, कोई आपको <clears throat> आपने रीजनल सॉन्ग आता तो उसे आपको सुनाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं इसका। Which are the places mention in the poem where we find water? आप पोएम में जो जो प्लेस मेंशन किए हैं वो आपको लिखने हैं। आप ऐसे और भी लिख सकते हैं, बट अभी आपको पोएम के ही लिखने हैं। तो कहाँ कहाँ पानी होता है, तो आपने देखा वो उन्होंने कहा रिवर में होता है, ऐसे आपको आंसर लिखना है। रिवर्स, वाटरफॉल आपके पोएम में जो आए हैं, ठीक है, वाटरफॉल आया है, और क्या आया है, लेक आया है, ठीक है, और स्प्रिंग आया है। ये इतनी चीज़ तो आपके पोएम में आई है, यहाँ पे वो पानी होता है बता रहे, तो आपको सिर्फ इतना ही लिखना है। ओके, आप इसे नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, take the activities for which water is need, किसमें, जिसमें पानी की आवश्यकता होती है उसको, उस एक्टिविटी को आपको टिक करना है। देखो जैसे खेलने में, सिंग गाने में तो ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन हाँ रो बोट, एक बोट नाव चलाने में आपको पानी की आवश्यकता होती है। टू राइट लिखने में होती है नहीं, मेक अ टी चाय बनाने में होती है, बिना पानी के कैसे बनाएंगे। टू नीड अप, ठीक है, गड्ढे को भरने में वहाँ भी आपको होती है। To run a fan, fan चलाने में नहीं होती है। पेंट पिक्चर, हाँ पिक्चर पेंट करने में होती है, क्योंकि अगर आप पिक्चर पेंट करोगे, अगर आपके पास देखो लिक्विड कलर है तो नहीं होगी, बट अगर आपके पास लिक्विड कलर नहीं तो हो सकते हैं। यहाँ पे आप येस भी कर सकते हैं, नो भी कर सकते हैं। मेरे ख्याल से नहीं करिए, क्योंकि पेंटिंग आपके पास लिक्विड भी हो सकती है। टू ग्रो प्लांट्स, प्लांट्स को बड़ा करने में तो पानी की आवश्यकता बहुत होती है, ठीक है, इसे नोट कर लिया।
आगे बढ़ते हैं। Name any four activities which you can do without water, you can not do without, जो पानी के साथ कर सकते हैं और नीचे लिखिए पानी के बगैर कर सकते हैं। देखो पानी के साथ क्या कर सकते हैं, अगर आप पानी के विदाउट, पानी के बिना, यहाँ पे है पानी के बिना यानी कि वाटर के बिना। देखो आप बहुत सारी एक्टिविटी आपकी बुक में भी लिखी है। डांस, पानी में डांस ज़रूरी नहीं है, आप पानी में ही करो, ठीक है। प्ले, खेल सकते हो आप पानी के बगैर, ठीक है। और स्लीप, सो सकते हो, ज़रूरी नहीं। जंप कर सकते हो आप, बहुत सारी एक्टिविटी, फोर की जगह फाइव भी लिख सकते हो, ठीक है। ऐसे आप रन कर सकते हो, ये वाटर के बिना कर सकते हो, लेकिन जो पानी के बगैर नहीं करो। अगर आपको खाना बनाना है तो without water you can you cook food, no. Without water you wash your clothes, no. तो यहाँ पे वाटर बहुत ज़रूरी है। Without water you you can take bath, no. Bath ये भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। स्विम, स्विम तो बिल्कुल होएगी नहीं पानी के बगैर। तो ये कुछ एक्टिविटीज़ विदाउट वाटर, वाटर के बिना होती है, तो ये आप नोट कर लीजिएगा अपनी बुक में। अच्छा, यहाँ पे भी एक्टिविटी है कि arrange the following on the basis of amount of water that is needed for each of the activity. Begin with the activity that needs the most water. अच्छा, आपको कौन किस एक्टिविटी में क्या चीज़ ज़्यादा चाहिए वो आपको लिखनी है। जैसे bath, drink, clean to house, water the field, the need to the डफ। अगर आपको देखो, अगर आपने, कई लोग नहाने में बहुत पानी यूज़ करते हैं तो मेरे ख्याल से वो तो फर्स्ट में बाथ में लिखेंगे, लेकिन अगर मैं लिखूँगी तो मुझे वाटर को सबसे पहले मेरा ये आएगा फील्ड, यानी कि अगर किसी खेत को पानी देना होगा तो सबसे ज़्यादा पानी वहाँ लगेगा, ठीक है। सेकंड, उसके बाद नहाने में भी लगता है बहुत पानी। और घर अगर देखो, घर में सिर्फ आपको क्लीन करना है तो आप पोछे से भी कर सकते हो ना, तो यहाँ पे थर्ड एक्टिविटी आई क्योंकि इतना पानी वेस्ट नहीं करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद टू नीट टफ, यहाँ पे फोर्थ आएगी। और पीने के लिए तो बहुत सारा पानी चाहिए, बट उसको लास्ट में रख लेते हैं हम, तो यहाँ पे फिफ्थ। तो इस तरह से आपको फर्स्ट में, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ ऐसे फिल करना है, ठीक है। ये एक्टिविटी है। अब कुछ कहेंगे हमें तो नहाने के लिए भैया बहुत पानी चाहिए, हम तो भैया जब तक दस बाल्टी से नहीं नहाते, तो वो गलत है, ठीक है। इतना पानी वेस्ट नहीं करना चाहिए। अच्छा, अब यहाँ पे यह है कि आपने in the poem you need about rivers, आपने रिवर, वाटरफॉल, लेक, स्प्रिंग ये आपने पढ़े, तो we got water from all this places.
From where do you get water आप पानी कहाँ से लेते हो? Put a round those places that are either in your house or around it तो जैसे लेक, अगर किसी घर के आसपास लेक है तो लेक में राउंड करेंगे। वेल है, कुआँ है, ट्यूबवेल है। कई लोग ट्यूबवेल से पानी लेते होंगे, पॉन्ड से लेते होंगे, वाटरफॉल से लेते होंगे, हैंड पंप तो हैंड पंप से तो ज़्यादा मोस्टली लोग लेते हैं, ठीक है। सिटी में हैंड पंप से ज़्यादा चलता है। रिवर, अगर आप विलेज एरिया में तो रिवर को करेंगे। स्ट्रीम कहीं है, टैप, मेरे ख्याल से टैप तो ऑलमोस्ट सभी करेंगे क्योंकि नल से तो सभी पानी लेते हैं, ठीक है। टैंक से भी सब लेते हैं क्योंकि टैंक में स्टोर किया हुआ रहता है पानी। इसके अलावा और कुछ ज़्यादा नहीं है क्योंकि किसी के होगा तो उसमें राउंड कर सकते हैं, ओके। अब have you seen hot water coming out of the ground where? तुमने सुना है पानी से गर्म पानी कहाँ से? तो मैंने अभी आपको बताया कि उत्तराखंड के यमुनोत्री में, उत्तराखंड में बहुत सारे हॉट वाटर के स्प्रिंग है, ठीक है। तो वहाँ पे तप्त कुंड है, ऐसे बहुत सारे स्प्रिंग और पूरे वर्ल्ड में भी बहुत सारे स्प्रिंग है। आपने सुना है तो यस करेंगे, नहीं तो आप आपस में डिस्कस करेंगे। और एक आपको मैंने बता दिया है सूर्यकुंड, जिसका टेम्परेचर 195 डिग्री सेंटीग्रेड है, ओके। Have you seen, अब देखा है, कह रहे देखा है तो आप नो ही लिखोगे, अगर किसी ने देखा तो यस लिखेंगे और बाकी कुछ नहीं करना है इसमें। नेक्स्ट है does any river flow through your village और सिटी? अगर आप गांव में रहते हो या शहर में रहते हो तो वहाँ से कोई नदी बहती है? If yes write its name. देखो क-, लोग जो शहर में रहते हैं उनके आसपास गंगा की नदी बहती तो गंगा लिखेंगे, यस, और नहीं बहती तो कुछ नहीं लिखेंगे। और जो हमारे घर के आस आसपास कोसी की नदी बहती है तो मैंने कोसी लिख दिया, नहीं है आप इसे नो भी लिख देंगे। Do you know the name of and क्या किसी रिवर का नाम जानते हो? राइट their name. देखो बहुत, गंगा तो सब जानते हैं, होली, हमारी होली क्या है, ये होली रिवर है ना। और यमुना ये भी सब जानते हैं, जो मेन मेन रिवर है उसका नाम लिख देती हूँ। कावेरी, कावेरी को भी सब जानते हैं क्योंकि बहुत famous river. Indus, Indus river है, आप इसे नोट करते रहिए, ठीक है। ऐसी ब्रह्मपुत्र है, ब्रह्मपुत्र ये पूरा एक नाम है ब्रह्मपुत्र, ये किसके नाम है? रिवर के नाम है, आप इसे सब नोट करते रहिए, ठीक है। और कृष्णा, ये भी रिवर है, कृष्णा, कृष्णा और कावेरी, कृष्णा रिवर का नाम देखो, स्पेलिंग आप देख लो, गंगा, यमुना, कावेरी, इंडस, ब्रह्मपुत्र, कृष्णा, ये रिवर के नाम है। आपने सुने तो है ना, जरूरी नहीं आपने देखे हो, आपने सुने हैं तो तभी भी आपको लिखने हैं।
At home where do you get drinking water from? आप घर में पानी कहाँ से लेते हो? देखो मोस्टली सभी के घर में पानी कहाँ से आता है? टैंक से आता है, टैप से आता है। तो इसका आंसर आप यहाँ पे लिख दोगे टैप, नल से आता है। क्या लिखोगे? टैप, नल से, ठीक है। Do you have to go for to get water? How much time does it take to bring them? अगर आपके घर में पानी नहीं आता, देखो विलेज एरिया में पानी बहुत प्रॉब्लम होती है। अगर आपके घर आ, किसी के घर के आसपास पानी नहीं आता है तो वो उन्हें वो पानी लेने कहाँ जाते हैं, तो ये लिखना है उनको, ठीक है। आता है तो नहीं लिखना, आप नहीं जाते तो नो लिख देना, okay. Do you never bring water from the same place? क्या आपके आप अगर पानी लेने आप आप कह रहे हो हम हैंडपम्प हमारे नहीं ट्यूबवेल है हमारे घर के आसपास, हम वहाँ जाते हैं, क्या आपके पड़ोसी भी वहाँ जाते हैं? तो यस लिखना, जाते हैं तो नहीं तो no. Why do we need to store water? हमको पानी जमा करने की आवश्यकता क्यों होती है, क्यों होती है, क्यों? We need to store water so that it is available easily for consumption where there is no direct supply of water. तो आप इसका आंसर थोड़ा मैं ऐसा लिख देती हूँ यहाँ पे, why do we need to store water, क्या लिखोगे आप? It is available, it is available easily for consumption. जब आपको ज़रूरत हो तो आप उसको आसानी से यहाँ पे आंसर ले, ठीक है, उसे ले सकते हो, ठीक है। It is available माने वो आपको आसानी से मिल जाती है, available, it is available easily, easily for, इसको पूरा नीचे लिख देती हूँ, फॉर कंजप्शन। इसका आंसर सिर्फ इतना ही होगा, कन कंजप्शन। स्पेलिंग मैं आपको अभी बोल दूंगी। देखो इट इज़ अवेलेबल, अवेलेबल मैंने प्राप्त होती है, इजीली मैंने आसानी से, फॉर मैंने किसके लिए, C O N S U M P T I O N, consumption मैंने इस्तेमाल करने, जैसे आप कह रहे हैं ना, या यूज़ के लिए भी लिख सकते हो। तो it is avail available easily for consumption, आपकी कंजप्शन के लिए। अगर आप कंजप्शन शब्द टफ लग रहा है तो कंजप्शन की जगह आप फॉर यूज़ भी लिख सकते हो, ठीक है। तो ये आसानी से अगर आपके पानी स्टोर होगा तो आप आसानी से उसको इस्तेमाल कर सकते हो। अगर स्टोर नहीं होगा तो आपके यहाँ पानी का समय सपोज सुबह आता है आपके वहाँ छः से सात बजे, और उतना पानी जितना आ रहा है आपने इस्तेमाल कर लिया, आपने कोई पानी स्टोर नहीं किया है, वाटर स्टोर नहीं किया है, तो आपको जब दिन में ज़रूरत पड़ेगी वाटर की तो आप कहाँ से लाओगे? तो आप क्या करते हो, स्टोर करके रखते हो उसे टैंक में, बकेट में, ठीक है। तो ये इसीलिए लिखा it is available easily for use या it is available easily for consumption.
नेक्स्ट है who fetches and store water in your house. Fetches माने लाना, ठीक है, कौन लाते हैं आपके घर में अगर इस पानी को, तो अगर आपके जो लाते हैं आप उसके नाम लिख दोगे, मम्मा, मदर या सिस्टर, ठीक है। Are there certain people who are not allowed to take water from there. देखो कई जगह ऐसा होता है, ज़्यादातर विलेज एरिया में, कि वहाँ पे जैसे हम कहते हैं हमारा ट्यूब, अ, नल का नौला होता है ना पानी के स्प्रिंग, या कोई कहता है हमारा, तो वहाँ पे किसी को अलाउ नहीं किया जा सकता कभी, तो ये ऐसा होता है, ठीक है। तो people do not allow what, people do not allow sometime, some tribes people, ठीक है, तो ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। We must not discriminate और support this type of activity. अच्छा, यहाँ पे colour the picture of those containers which you use for store. आपके घर में किस किस चीज़ में आप पानी स्टोर करते हो तो उसको कलर करना है। जैसे ये बकेट है, आपको बकेट आपको ब्लू से कलर कर दो। देखो इसमें जर्किन में भी पानी क्या लाते हैं कई लोग, ठीक है, कई लोग फ्लास्क में लाते हैं, मटके में लाते हैं, जग में लाते हैं, जिस जिसमें आप स्टोर करते हो उसको कलर करना है। ये भी, ये भी घड़ा इसे भी कलर कर सकते हो, इसमें भी पानी लाते हैं, ठीक है, तांबे का होता है, कॉपर का। तो ये इन नोटबुक इसको ड्रॉ करनी है आपको पिक्चर अपने बुक में, और साथ ही इनके नेम भी लिखने हैं, ओके, जिसके नाम पता है उसको लिखना है। जैसे बकेट है, जग है, फ्लास्क है, जर्किन है, तो इनके नाम लिखने हैं। Take a look at the picture if we fill them with water, which will contain the least water, and next है which will contain the most water, how could you tell. अच्छा, इसमें किसमें लिस्ट में कम पानी आएगा, किसमें मोस्ट में ज़्यादा आएगा। यहाँ पे देखो आप पिक्चर में किसमें ज़्यादा आएगा, बकेट में ज़्यादा आएगा या जर्किन में ज़्यादा आएगा, या इस वाले मटके में आएगा, इस घड़े में। तो जो शेप में ज़्यादा लग रहा है आपको ना, थोड़ा इसमें मैथ लगाओ, जो शेप में ज़्यादा लग रहा है वो ज़्यादा पानी लेगा, उसको ज़्यादा वॉल्यूम लेगा, उसका आयतन ज़्यादा होगा। तो यहाँ पे बकेट का सबसे ज़्यादा वॉल्यूम लग रहा है, तो बकेट में कहा, बकेट को लिखोगे मोर, और सबसे लीस्ट में क्या लिखोगे, सबसे छोटा ये लग रहा है आपका ये लोटा, तो ये लीस्ट आएगा, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे आपको लिखना भी है यहाँ पे, तो कौन से विच विच कंटे, तो आप लिखोगे बकेट, लीस्ट में लिखोगे आप सबसे छोटा जो था लोटा था वो उसमें लिखोगे बकेट, और इसमें स्मॉल क्या था वो, स्मॉल कंटेनर था, तो या आपको लोटा भी लिख सकते हो, स्मॉल लोटा, या आप उसको गिलास भी लिख सकते हो। तो हाउ कुड, ये आपने कैसे कहा, क्योंकि हमने उसको वॉल्यूम देखा, हमने मैथ्स में पढ़ी है, तो जो जिसका वॉल्यूम जितना ज़्यादा होता है उतना वो क्या करता है, प्लेस को ऑक्यूपाई करता है।
अच्छा यहाँ पे फिर एक ऐसी एक्टिविटीज़ है, यहाँ पे क्या किया इसने? दोनों में लिखा है पानी, उसको डाल के आप किस तरह, देखो ये गिलास है, ये गिलास वो इसमें देखो, इसमें कंफ्यूज हो गई हो। ये दोनों गिलास है, उसमें पानी बराबर, बट इसमें आप किसमें कहोगे ज़्यादा आएगा? इसमें ज़्यादा आएगा ना। क्यों? क्योंकि है तो छोटा, बट उसका वॉल्यूम क्या है? बहुत बड़ा है। अगर आप घर में अलग अलग शेप के बर्तन है, आप खुद पानी डालो, उसको निकाल के एक देखो, ठीक है, दोनों शेप बर्तन हो, फिर देखो किसमें ज़्यादा पानी आ रहा है। तो ये या किसी जग से डाल रहे हो, देखो किसमें कितना जग पानी आ रहा है। ये एक्टिविटी है आपके लिए। जिसका वॉल्यूम ज़्यादा होगा उसमें ज़्यादा पानी आएगा। अब इसमें give in grid are some place where water is found. पानी कहाँ कहाँ मिलता है उसको आपको इस तरह से करना है, जैसे वाटरफॉल, एक उसने एक्टिविटी के लिए वाटरफॉल आपको कहाँ कहाँ मिलता है आपको नोट करना। देखो इसमें हम करते हैं स्टार्ट, सबसे पहले लेक बन रहा है, एल ए के ई लेक, झील, ये आपके सारे बुक्स से रिलेटेड है, है नहीं? मिल रहा है पानी लेक से, पानी लेक में पानी मिलता है। सी, सी में मिलता है, भले वो पीने लायक नहीं होता है बट पानी आपका सी में मिलता है। वेल, डब्ल्यू ई एल, नीचे देखो कुआँ, वेल में भी वाटर पीने के आपका वाटर होता है। पॉन्ड, पॉन्ड में भी होता है पानी रह, रहता है। टैप, नल में से भी पानी आता है, रेन से ही पानी आता है। बट रेन अभी यहाँ पे हम इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि क्वेश्चन क्या कह रहा हो, कह रहा पानी कहाँ कहाँ मिलता है। रेन से वाटर तो मिलता है बट आपका वो स्टोरेज नहीं होता है ना, ठीक है। वेर इज फाउंड, पानी कहाँ से मिलता है। अब नेक्स्ट है, in every row put a round one that is different from the other, also tell how it is different. अच्छा, इसमें कोई एक, इसमें आपको कुछ वर्ड्स दिए हैं और एक वर्ड डिफरेंट है, क्यों डिफरेंट ये भी बताना है। जैसे river, mountain, lake, pond, spring. River क्या है? नदी। माउंटेन क्या है? पहाड़। लेक, पॉन्ड, इसमें ये सब जगह वाटर होता है बट माउंटेन में वाटर नहीं होता, तो माउंटेन को आपने सर्कल कर देना है ऐसे, ठीक है। Bathing, washing cloth, swimming, combing hair, kneading tub. अब सब जगह पानी की आवश्यकता होती है, लेकिन सिर्फ बाल बनाने में कोई पानी की आवश्यकता नहीं होती ना, तो इसको आप ऐसे सर्कल करेंगे और रीज़न भी लिख देंगे, ठीक है। Fish, duck, monkey, crocodile, tortoise. इसमें क्या आता? मंकी, ये सब वाटर एनिमल है। Fish, duck, crocodile, tortoise. Monkey क्या है? ये वाटर Water animal नहीं है, वाटर बॉडीज नहीं, ठीक है। Car, boat, bus, train, bicycle, car, boat, bus, train, bicycle, ये सब क्या होती है? ये सब किसमें चलती हैं? ये ट्रांसपोर्ट है सारे, लेकिन बोट जो है ये ट्रांसपोर्ट तो ये भी है, बट ये किसका है? वाटर बॉडी ट्रांसपोर्ट है, ठीक है, आ गया। और बाकी सारे ट्रांसपोर्ट हैं, लेकिन ये ट्रांसपोर्ट किस, कौन से हैं? ये सड़क के हैं, रोड ट्रांसपोर्ट है, ये वाटर ट्रांसपोर्ट है। तो यहाँ पे आपका ये हमारा ये कंप्लीट हुआ। और आप कैसा लगा आप मुझे कमेंट करिए, साथ ही चैनल क्रिएशन विद Children को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। Okay, bye bye.